जब आप अपना Airtel का Xstream Fiber अपने घर में इंस्टॉलेशन करते हैं तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलते हैं, लेकिन लोग नहीं जान पाते। तो आज हम आपको बताएंगे Airtel के Xstream में बहुत ज़्यादा अपडेट आते हैं, लेकिन अब फाइनली न्यू अपडेट में आपको क्या नया देखने के लिए मिलता है। जैसे कि आप Airtel के Thanks एप्लीकेशन, एक ही एप्लीकेशन है, शायद आपको सारी चीज़ें आपको इसी के अंदर देखने के लिए मिल जाती है। ये एप्लीकेशन ओपन होती है तो यहाँ पे आपको ये इस तरीके का कुछ इंटरफेस देखने के लिए मिलता है, जो कि ज़्यादातर लोग देख चुके होंगे। और बात करी जाए तो रिव्यू में कुछ नहीं देते तब तक हम सारी चीज़ें ट्राई नहीं कर लेते। अब बात करें इसमें आपको ऑल सर्विसेज एंड प्राइस देखने के लिए मिलते हैं। आपने नॉर्मल आपने घर में broadband लगा रखा है वो भी देख सकते हैं, साथ में आपका प्रीपेड। ये मेरा पर्सनल नंबर नहीं है, ये मेरा हेल्पलाइन नंबर है इसी का ही चैनल का ही, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पे, लेकिन व्हाट्सएप पे कॉल अलाउड नहीं है, नहीं तो आपको खुद रिचार्ज करवाना पड़ेगा। बात करें यहाँ पे हमें चल रहा है Xstream Fiber पे, जैसे ही हम अंदर एंटर करते हैं तो इसके अंदर हमें क्या-क्या बेनिफिट देखने के लिए मिलते हैं वो चीज़ मैं आपको बताऊंगा, और इसमें आपको किस तरीके से अपने राउटर को पूरी तरीके से एक्सेस कर सकते हैं, आप कहीं भी हो डजेंट मैटर। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे कि हम बात करें रिचार्ज से रिलेटेड, सभी लोग जानते हैं बहुत ज़्यादा ईजिली बेनिफिट भी, और यहाँ पे कुछ आपको बेनिफिट देखने के लिए मिलते हैं। रिचार्ज, कनेक्शन शिफ्ट करवाना हो एक सिटी से दूसरी सिटी या एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे, प्रीवियस बिल, thanks benefit आपको Xstream Fiber के OTT apps use करने के लिए मिल जाते हैं, जो कि रिसेंटली मुझे मिल चुकी है। तो यहाँ पे आप देखेंगे बेनिफिट तो अभी हमें कुछ दिखाई अच्छे नहीं दे रहे, मैं अभी आपको दिखाऊंगा अभी। तो यहाँ से हम बैक जाएं और ट्रांजैक्शन यहाँ पे तो मुझे कुछ खास दिखाई नहीं दे रहा, जिससे कि मैं आपको एक्चुअली बताऊं सर्विस रिक्वेस्ट कोई फ़ायदा नहीं है इसमें। लेकिन सबसे ज़्यादा जो प्रॉफिट होता है वो होता है get control with my WiFi. तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको ये कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। कुछ लोगों को प्रॉब्लम आती है तो उस कंडीशन में या तो आप Airtel के कस्टमर केयर पर कॉल करके वहाँ पे सोल्यूशन ले सकते हैं, या तो आपका राउटर जो है वो रीच नहीं कर पा रहा आपके डिवाइस को, तो उस कंडीशन में ये हो सकता है कि आपको अनदर मोबाइल यूज़ करना पड़े, और नहीं हो रहा है तो फिर राउटर ही रिप्लेसमेंट की रिक्वेस्ट डाल दें, वो ज़्यादा बेस्ट है। तो यहाँ पे आपको ये कुछ इंटरफेस देखने के लिए मिलता है। सबसे अच्छी चीज़ ये है कि आप पूरी तरीके से एक्सेस कर पाते हैं, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पाउस वाईफाई एक्सेस, मतलब यह है कि आप हर किसी का वाईफाई एक्सेस छीन सकते हैं कहीं पे भी बैठे बैठे। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थिंग, मुझे सिर्फ क्लिक करना है, पूरे घर का जो हमारे सत्रह devices कनेक्ट है सब बंद हो जाएंगे, वाईफाई मतलब इंटरनेट बंद। तो इस तरीके का भी आपको एक्सेस देखने के लिए मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं ऑनलाइन स्टेटस अप है तो अच्छी चीज है, साथ में कितने डिवाइस कनेक्टेड है, सत्रह डिवाइस कनेक्टेड है, तो आप देख सकते हैं। यहाँ पे होम वाईफाई दिखा रहा है, लेकिन मेरा राउटर तो टीपी लिंक से कनेक्ट है और वाईफाई नाम तो इतनी जल्दी चेंज भी नहीं हो सकता। तो यहाँ पे हमने अपने वाईफाई को एक्सटेंड बना रखा है, मतलब टीपी लिंक राउटर को जो है हमने एक्सटेंडर के तौर पे यूज कर चुका है, क्योंकि यहाँ पे हमारे जो होम मतलब मेन राउटर के वाईफाई सिग्नल है वो थोड़े से लूज रहते हैं, तो उस कंडीशन में प्रॉब्लम होती है। लेकिन आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए उसके लिए पूरे सिग्नल है, बस चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। आपका कोई भी सजेशन हो तो आप हमें जरूर दीजिएगा, आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमसे कमेंट में या व्हाट्सएप पे दोनों में पूछ सकते हैं। बात करें यहाँ पे वाईफाई के अंदर जाएंगे तो आप क्या क्या चीज़ें नई देखने के लिए मिलती है। थोड़ा सा अभी बैक चलते हैं, ये सबसे मेन चीज़ आ गई। अब आता है ऑल डिवाइस, मतलब सारे डिवाइस पे करना है तो मैं यहीं पे मतलब यहाँ पे मैं बस सेट करूँगा और सेट करने के बाद कितने मिनट के लिए मुझे पॉज करना है इंटरनेट वो है, और साथ में सिलेक्टेड डिवाइस के लिए करना है तो कोई सा भी सिलेक्टेड डिवाइस करके मैं यूज़ कर सकता हूँ, जो कि कहीं ना कहीं अच्छी चीज़ दिखाई देती है। अब चलते हैं दूसरी चीज़ पे, ये है गेस्ट, मतलब कोई घर पे आया मुझे अपना वाईफाई नहीं शेयर करना, मुझे लिमिटेड टाइम के लिए करना है, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, वाईफाई क्रिएट करूँगा नया और यहाँ पे पासवर्ड डालना है, मुझे सेव कर देना है और सेव करके वो लिमिटेड क्रिएट हो जाएगा। जैसे ही वो चले जाए यहाँ से ऑफ करके वापस चले जाना है। तो ये हो गया हमारा गेस्ट जो कि हमने ऑफ कर रखा है क्योंकि कोई गेस्ट नहीं है। अब आता है वाईफाई रेंज, जो कि कहीं ना कहीं बहुत अच्छी चीज़ है। राउटर के जो उसके मतलब एंटेना होते हैं आप उस हिसाब से चेक कर सकते हैं कि कितनी रेंज आ रही है। तो यहाँ पे बात करेंगे आनंद रूम जो कि मैंने सिलेक्ट कर रखा है, वहां पे मुझे फुल रेंज देखने के लिए मिलती है, तो मतलब एक्सीलेंट नेटवर्क है, अच्छी चीज है। और यहाँ पे जो मैंने कनेक्ट कर रखा है अब देखेंगे टीपी लिंक अब दिखाएगा, क्योंकि वहां पे उनने डायरेक्टली शो ऑफ कर दिया कि आपने एज अ रिपीटर कनेक्ट कर रखा है। अब चलते हैं वापस, यहाँ पे चीजें हो गई इंपॉर्टेंट, टेस्ट भी हो गए हमारे, और यहाँ पे आता है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट वाईफाई पे। यहाँ पे आता है वाईफाई आईडी, मतलब जो हमारा नेम है, मैंने होम डाल रखा है, आप कुछ भी डाल सकते हैं, वो चेंज कर सकते हैं, पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट थिंग ये भी है जो कि कहीं ना कहीं इस तरीके से आप यहाँ पे बस जो करंट पासवर्ड है वो उसके बाद आपको रीसेट करने का ऑप्शन मिल जाता है। दोनों फ्रिक्वेंसी पे यूज कर रहे हैं, 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पर और 5 गीगाहर्ट्ज़ पे। और वापस चलते हैं होम पे, तो यहाँ पे लिख के आता है ऑप्टिमाइज वाईफाई, तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं इसके अंदर, तो यहाँ पे होल्ड ऑन वो सारी कुछ चीजें डिस्कनेक्ट कनेक्ट सब कुछ करके देख लेगा और देख लेगा कि क्या आपको रिकमेंडेशन है कि किस तरीके का आपको अवॉइड करनी चाहिए। तो यहाँ पे अभी होल्ड ऑन की कंडीशन है और मैं बैक चला जाऊँ तो चलिए फिर आता है टेस्ट कवरेज। तो यहाँ पे टेस्ट कवरेज में हम यहाँ पे तो एक्सीलेंट दिखा रहा है, फिर मैं अगेन टेस्ट करूंगा तब भी एक्सीलेंट ही दिखा रहा है। फिर मैं कुछ नया ट्राई करता हूँ इस बार रूम की जगह चेयर पे, और एरिया नाम लिख देते हैं स्टूडियो, तो वो अब भी एक्सीलेंट ही दिखाएगा क्योंकि टेस्ट कर लेते हैं।
अभी वो दिखा रहा है कि टीपी लिंक से मैं कनेक्टेड हूँ उस कंडीशन पे, तो नॉट वाईफाई दिखा रहा है। लेकिन यहाँ पे हमें वाईफाई चेंज करना हो तो हम चेंज नहीं कर रहे, क्योंकि फिर वही है कि वहाँ उस कंडीशन में एक्सीलेंट ही रहेगा। और फिर चलते हैं हम, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मतलब अपडेट हैं जो कि अब आपको इसी के अंदर देखने के लिए मिल जाते हैं, नहीं तो फिर आपको अलग-अलग एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ती थी। सही है, रिबूट मतलब कोई प्रॉब्लम आ रही है, डिस्कनेक्ट ज़्यादा हो रहा है या किसी डिवाइस में नेट चल रहा है नहीं चल रहा है, तो रिबूट करके भी आप सेट कर सकते हैं। अच्छी चीज़ है। डायग्नोस वाईफाई मतलब तब इंटरनेट कनेक्ट है तो आप कनेक्ट ही नहीं कर पाएंगे, डायग्नोस नहीं कर पाएंगे। लेकिन कभी-कभी होता है कुछ वाईफाई में कनेक्ट हो रहा है, रीसेट हो रहा है, वैसे तो मैक्सिमम टाइम रिबूट करके ही ठीक हो जाता है राउटर अपने आप, लेकिन तब भी नहीं हो रहा तो डायग्नोस कर सकते हैं। उस कंडीशन में वो आपको एक्चुअल कंडीशन बता देगा क्या प्रॉब्लम आ रही है। मेरे राउटर में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, इसलिए हम इस स्टेप को स्किप कर देंगे। आपके राउटर में प्रॉब्लम आ रही है, डायग्नोस कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई कस्टमर केयर पे कॉल करने की भी जरूरत नहीं है। राउटर डिटेल मतलब क्या आपका नंबर है, सब कुछ डिटेल ये शो ऑफ कर देता है, जो कि कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि 11 घंटे 25 मिनट 50 सेकंड हो चुके हैं मेरे राउटर को चलते हुए। अभी मैंने कुछ छेड़खानी की थी तो बंद करना पड़ा था, तो उस कंडीशन में और जो अपडेट है वो भी। और आपको तब भी कोई चीज़ इसमें चाहिए कि हाँ इसमें नहीं दिखाई दे रही, तो गेट हेल्प सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप यहाँ पे डायरेक्टली कोई इश्यू है कुछ भी है तो आप ईजिली ट्रैक कर सकते हैं उसे कम्युनिटी हेल्प में। इंपॉर्टेंट रोल प्ले रहता है, तो मतलब आपको जो भी चीज़ चाहिए वो आपको सब कुछ देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पे radio wave better speed provide करवाता है, फाइव जी गीगाहर्ट्ज़ पे आप कनेक्ट करते हैं तो। लेकिन जो हमारा काम है वो टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ पे ही हो पाता है, क्योंकि फाइव जी पे कनेक्ट करते ही बहुत ज़्यादा जो फ्रिक्वेंसी प्रॉब्लम है वो फेस होती है। इंटरनेट में नहीं कहूँगा, पर्सनल कनेक्टिविटी में इंटरनेट तो बहुत ज़्यादा अच्छा चलता है। तो ये कुछ चीज़ें आपको देखने के लिए मिलती हैं। बाकी हम बात करें इसमें आप डेटा की, आपने कितना डेटा, क्योंकि पहले Airtel की एक्सस्ट्रीम ऐप्स आते थे जिसमें कि आप देख सकते थे कि मैंने कितना डेटा कंजम्पशन किया है, बट बहुत ज़्यादा चीज़ें अब कम कर दी हैं Airtel ने खुद ने। बस वो ये मतलब दिखाना चाहता है कि आप कनेक्शन लीजिए, जो आपको प्रॉब्लम है वो सॉल्व कीजिए, अपने साइड से एक्स्ट्रा कुछ नहीं देंगे हम जिससे कि आपको कोई उलझन हो। इसलिए बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन अब बंद भी कर दिया, आपको सिर्फ Airtel Thanks एप्लीकेशन पे ही ये सब कुछ देखने के लिए मिलता है। अब जो भी एप्लीकेशन थी वो सब कुछ बंद कर दिए। इसमें भी आपको बहुत कुछ अपडेट देखने के लिए मिलते थे, वो सब कुछ भी अब बंद कर दिए। मतलब यह है कि पहले के मुकाबले अब आपको बहुत कम देखने के लिए मिलता है। लेकिन हमारे चैनल पे और बहुत सारी वीडियो है कि इससे रिलेटेड आप और भी देख सकते हैं, फाइव जी से रिलेटेड भी देख सकते हैं। तो चैनल पे वीडियो जरूर देखिएगा, बस चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।